सब्सक्राइब कीजिए seth ji के नुस्खे चैनल को और इस बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel seth ji के nuskhe में। दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आई हूँ। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सावन के तीसरे सोमवार के विषय में। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सावन के तीसरे सोमवार का क्या महत्व होता है, इस सोमवार को शिव जी की पूजा कैसे करनी है के बारे में बताऊंगी। इसे जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आप इस वीडियो का पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, वैसे तो सावन के पूरे महीने ही शिव जी की विशेष पूजा की जाती है और सावन माह के हर सोमवार का एक अपना ही विशेष महत्व होता है। पूरे मास में ही शिवालयों में पंचामृत से भगवान शिव का अभिषेक, रुद्राभिषेक होता है। भगवान शंकर को फूल, बेलपत्र, धतूरा आदि चढ़ाकर श्रद्धालु पूजा अर्चना करते हैं। दोस्तों, वैसे तो सावन का पूरा महीना ही भगवान शिव को अर्पित होता है, लेकिन सावन के तीसरे सोमवार का एक अपना ही खास महत्व है। सावन के तीसरे सोमवार को भगवान शिव की पूजा करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है और कहा जाता है कि सावन के सोमवार को व्रत करने से मन चाहा जीवन साथी मिलता है और दूध की धार के साथ ही भगवान शिव से जो भी मांगा जाता है वो भगवान शिव पूरा करते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि सावन के तीसरे सोमवार का क्या महत्व होता है। दोस्तों, सावन के तीसरे सोमवार पर भगवान शिव के तीनों स्वरूपों की पूजा की जाती है। ज्योतिषाचार्य के अनुसार इस सृष्टि में तीन गुण हैं, सत, रज और तम, और इन तीनों गुणों को मिलाकर ही सृष्टि का निर्माण हुआ है। इस पर स्वयं भगवान शिव संचालन करते हैं। भगवान शिव के नीलकंठ, नटराज व मृत्युंजय इन तीनों स्वरूपों की विशेष आराधना करनी चाहिए। शिवजी अपने इन्हीं स्वरूपों के जरिए ही पूरी सृष्टि का भरण पोषण करते हैं। इसलिए शिव भक्तों के लिए सावन का तीसरा सोमवार विशेष लाभकारी माना गया है। इस अवधि में विवाह योग्य लड़कियां इच्छित वर पाने के लिए सावन के सोमवारों पर व्रत रखती हैं। इसमें भगवान शंकर के अलावा शिव परिवार अर्थात माता पार्वती, कार्तिकेय, नंदी और गणेश जी की भी पूजा की जाती है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की ये जानकारी पसंद आई होगी। तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल seth ji के nuskhe को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।